Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to start another module which is module 4 of your syllabus and the topic is that block diagram. इससे पहले वाले जो मॉड्यूल में हम लोगों ने देखा था वो मॉड्यूल था सर्किट डायग्राम का, जो ऑलमोस्ट कंप्लीट होने के बाद हम लोग आज जो मॉड्यूल फोर स्टार्ट कर रहे हैं। इस टॉपिक में हम लोगों को मेनली पढ़ना क्या है, तो मेनली इस टॉपिक मेनली इस पूरे मॉड्यूल में हम लोगों को जो पढ़ना है वो है कम्युनिकेशन सिस्टम से रिलेटेड सारे एलिमेंट, जो जो बेसिक एलिमेंट हैं और उससे related block diagram. Means what, just like if we are talking about the analog communication system, then the then question will be like that, uh, draw the block diagram of the basic analog communication system. Okay, और अगर डिजिटल से बोला जाए तो क्वेश्चन हो सकता है कि draw the block diagram of digital communication system, basic block diagram of digital communication system. तो इस तरह का सवाल हो सकता है, या फिर हो सकता है draw the block diagram of trans AM transmitter section या एएम रिसीवर सेक्शन। इस तरह का क्वेश्चन आएगा जो आपको मेनली ब्लॉक डायग्राम ड्रा करने के लिए आएगा। तो इस टॉपिक को स्टार्ट करने, करने के साथ साथ हम लोग इससे रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं उसके लिए क्या है, बेसिक कॉन्सेप्ट जो इससे रिलेटेड है उसको देखते जाएंगे, ताकि हमको ब्लॉक डायग्राम देखने के बाद सब कुछ समझ में आ जाए। क्योंकि अगर आपका बेस सही है, मीन्स that block का हर एक कंपोनेंट के बारे में आपको अगर डिटेल इन्फॉर्मेशन है, डिटेल नॉलेज है, तो आप आसानी से किसी भी ब्लॉक को देखकर समझ सकते हैं कि इस ब्लॉक डायग्राम में बेसिकली क्या हो रहा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक ब्लॉक डायग्राम दिखाऊं, ये this is the block diagram of basic communication, means that basic analog communication system, यानी एनालॉग कम्युनिकेशन सिस्टम का बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक डायग्राम बोले तो ये है। इसमें क्या दिखाई दे रहा है, सबसे पहले है एक ब्लॉक बना हुआ है जिसका नाम है इंफॉर्मेशन सोर्स। ओके, सबसे पहले ये ब्लॉक है जिसका नाम है इंफॉर्मेशन सोर्स, फिर है input transducer, then transmitter, channel, receiver, output transducer, noise, ये सारा ब्लॉक के फॉर्म में दिखाया हुआ है। अगर आपको हर एक ब्लॉक के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन हो कि ये ब्लॉक का क्या काम है और ये ब्लॉक का नाम इंफॉर्मेशन सोर्स क्यों रखा गया, इससे क्या इमिट होगा जो इनपुट ट्रांसड्यूसर में जाएगा, अगर ये चीज़ें आपको समझ में आ जाए कि इससे क्या निकल के इसमें जा रहा है, इससे क्या निकल के इसमें जा रहा है, ये ब्लॉक कौन सा काम कर रहा है, ये ब्लॉक क्या काम कर रहा है, इस ब्लॉक का क्या काम है, यानी हर एक ब्लॉक का काम और उससे जो सिग्नल निकल के एक दूसरे में ट्रांसमिट हो रहा है वो किस तरह का सिग्नल ट्रांसमिट हो रहा है और फाइनली आपको रिसीवर पे क्या रिसीव हो रहा है, ये सब कुछ अगर आपको बेसिकली समझ में आ जाए तो आप आसानी से ब्लॉक को एक्सप्लेन कर सकते हैं अपने वर्ड्स में भी। ओके, तो इसी के लिए हम लोग पहले क्या देखेंगे, स्टेप बाय स्टेप जो जो चीज़ इस ब्लॉक डायग्राम में यूज हुआ है, यानी जो जो बेसिक एलिमेंट इस ब्लॉक डायग्राम में यूज हुआ है, जैसे what is transducer, okay, what is transducer, what is transmitter, okay, what is source, like that. तो इस तरह का जो भी ब्लॉक यहाँ पे दिख रहा है वो सब क्या काम कर रहा है और इसका मतलब क्या है, ये सारे को हम लोग स्टेप बाय स्टेप एक एक वन बाय वन करके देखेंगे, स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले इसको बताने से पहले मैं एक सिंपल आपको कम्युनिकेशन सिस्टम का एग्जांपल देना चाहता हूँ जो आपके रियल लाइफ से रिलेट करता है, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि ब्लॉक डायग्राम में एक्चुअली हो रहा है क्या। उसके बाद मैं कंपोनेंट को एक्सप्लेन करूंगा। तो समझिए बात इस तरह से है कि अगर आप अपने फ्रेंड के साथ बैठे हुए हैं कहीं पे और बातचीत कर रहे हैं, सिंपली आप बातचीत कर रहे हैं उससे, तो क्या है, आप बोल रहे हैं और आपका दोस्त क्या हो रहा है, सुन रहा है सिंपली, यानी you are a transmitter and your friend is just like receiver. आप ट्रांसमिट कर रहे हैं, आपका दोस्त सुन रहा है। बीच में चैनल क्या है, बीच में कोई चैनल की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आप लोग बहुत नज़दीक बैठे हुए हैं, एक दूसरे के पास ही हैं। तो एयर है, लेकिन वो क्या है, चैनल की तरह है। चैनल कब इस्तेमाल होता है, जब ट्रांसमीटर और रिसीवर एक दूसरे के काफ़ी डिस्टेंस पे हो। जैसे मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ सीतामढ़ी में सपोज, ओके, और मेरा दोस्त जो है वो पटना में बैठा हुआ सपोज, ठीक है, मैं उससे बात करना चाहता हूँ, तो क्या है बीच में क्या मैं यहाँ से चिल्लाऊंगा तो उसको आवाज़ चला जाएगा? नहीं जाएगा। चाहे आप कितना भी तेज़ बोलते हो, मतलब आप अपने हलक को जितना भी जितना भी फोर्स लगा के चिल्ला लें, लेकिन आपके फ्रेंड तक पटना आवाज़ नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। तो हमको क्या चाहिए, इसके लिए एक प्रॉपर मीडियम चाहिए जो मेरे वॉइस को मेरे फ्रेंड के, मेरे फ्रेंड तक पहुंचा सके। तो जो मीडियम हम लोग इस्तेमाल करते हैं वही क्या है, कम्युनिकेशन सिस्टम को प्रोड्यूस करता है। तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले हम एक सोर्स हो गए, मीन्स that हम लोग एक सोर्स की तरह हो गए। जब हम, हम अपने फ्रेंड से, मैं अपने फ्रेंड से बात करना चाहता हूं, this, this means that I am the source, ठीक है, I am the source from where information is started. हम क्या है, मैं अपने दोस्त को कोई मैसेज भेजना चाहता हूं, तो जो इन्फॉर्मेशन, यानी मैसेज का मतलब क्या है, जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास है वो मैं अपने फ्रेंड को भेजना चाहता हूं, तो ये इन्फॉर्मेशन किसके पास है, सोर्स के पास है। और इस पॉइंट पे सोर्स कौन हो जाएगा, मैं हो जाऊंगा, क्योंकि मैं बोल रहा हूं, मुझसे इंफॉर्मेशन निकल रहा है, तो इंफॉर्मेशन का सोर्स कौन हो जाएगा, मैं खुद हो जाऊंगा। I am the source of information, यानी मेरे द्वारा इंफॉर्मेशन निकल रहा है। ओके, अभी किसको पहुंचना है, ये पहुंचना है मेरे फ्रेंड को, तो मेरा फ्रेंड क्या हो जाएगा, वो रिसीवर हो जाएगा। अदर एंड में जो हो जाएगा वो मेरा फ्रेंड क्या हो जाएगा, रिसीवर हो जाएगा, जहां तक ये आवाज को पहुंचना है, इस इंफॉर्मेशन को जहां पहुंचना है। ओके, फिर उसके बाद क्या आएगा, जब मैं बोल रहा हूं तो सिंपली क्या होगा, क्या डायरेक्ट बोलूंगा और मेरा दोस्त सुन लेगा? ऐसा नहीं है, ठीक है। यानी सोर्स से अगर कोई भी इंफॉर्मेशन निकल रहा है तो क्या डायरेक्ट वो रिसीवर तक पहुंच जाएगा? अगर वो रिसीवर दूर बैठा हुआ है तो नहीं पहुंचेगा। तो उसके लिए क्या है, एक मीडियम होना चाहिए जिसके थ्रू होते हुए आपका इंफॉर्मेशन रिसीवर तक पहुंचेगा। तो क्या मीडियम अगर मैं लगा दूं, बीच में से एक तार वायर लगा दूं, जैसे मीडियम कई तरह का हो सकता है, मीडियम मेनली बेसिकली दो तरह का हो जाता है, एक को कहते हैं वायर्ड मीडियम और दूसरे को कहते हैं वायरलेस मीडियम। वायर्ड मीडियम और वायरलेस मीडियम का मतलब क्या हो गया कि आप सिंपली ये समझ सकते हैं कि जैसे मैं आपको कोई चीज़ भेजने के लिए कह रहा हूँ, कोई सिग्नल यहाँ से भेजने के लिए कह रहा हूँ पटना, तो आपके पास टेलीफोन लाइन है, ठीक है, जो ज़मीन से होते हुए फाइबर ऑप्टिकल केबल के थ्रू पटना तक पहुंच रहा है, ठीक है। दूसरा मीडियम है वायरलेस, यानी क्या है, आप डायरेक्ट मोबाइल यूज़ कर रहे हैं और अपने फ्रेंड से बात कर रहे हैं, तो उसमें क्या हो रहा है कि आप वायरलेस मीडियम का यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पे कोई तार नहीं कनेक्ट है, आप ट्रांसमीटर से लेकर रिसीवर तक कोई वायर कनेक्ट नहीं है, बल्कि वहाँ पे जो मीडियम यूज़ हो रहा है वो वायरलेस मीडियम है, वो क्या है, एयर है। तो थ्रू एयर हम लोग कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो वो कहलाएगा वायरलेस मीडियम।
और जब हम लोग थ्रू वायर कम्युनिकेट कर रहे हैं, जैसे ट्विस्टेड पेयर केबल हो सकता है, कोएक्सियल केबल हो सकता है, आपका फाइबर ऑप्टिक्स केबल हो सकता है, तो अगर हम लोग केबल के थ्रू सोर्स और इंफॉर्मेशन, सोर्स और रिसीवर दोनों अगर यानी ट्रांसमीटर और रिसीवर किसी केबल के थ्रू कनेक्ट है, किसी वायर्ड मीडियम के थ्रू कनेक्ट है, ठीक है, तो वो वायर्ड मीडियम कितना हो सकता है बताया आपको, तीन चार तरह का वायर्ड मीडियम मेनली यूज होता है, उसमें से अगर कोई मीडियम यूज करे तो वैसा कम्युनिकेशन कहलाएगा वायर्ड कम्युनिकेशन। और अगर हम लोग किसी भी बिना मीडियम यानी बिना किसी चैनल के, चैनल तो है, क्या है चैनल में क्या मतलब, जब हम लोग टेलीफोन से ना कम्युनिकेट करके बल्कि मोबाइल से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो उस टाइम में हमारा चैनल कौन बन जा रहा है, चैनल बन रहा है एयर, ठीक है, जो एयर है वो एज ए चैनल ट्रीट हो रहा है, लेकिन ये क्या है, वायरलेस चैनल कहलाएगा, इसमें कोई तार नहीं लगा हुआ है, तार लगा हुआ है नहीं, हवा में बात कर रहे हैं, तो दैट्स कॉल्ड वायरलेस मीडियम। जबकि तार लगा के अगर कम्युनिकेशन कर रहे हैं, जैसे टेलीफोन जो लाइन होता था पहले, जो था टेलीफोन आपके घर में लगा हुआ लैंडलाइन, वो क्या था, वायर्ड मीडियम से कनेक्टेड था। तो ये दो तरह का चैनल हो गया, वायर, वायर्ड एंड वायरलेस। आगे बढ़ते हैं तो हम लोग जो बोल रहे हैं तो क्या हम लोगों के बीच में अगर दो, अगर कोई मीडियम लगा दे, चाहे वायर्ड हो चाहे वायरलेस, तो क्या डायरेक्टली सोर्स से निकल के जो इन्फॉर्मेशन है वो ट्रांसमीटर या ट्रांसमीटर से निकल के जो इन्फॉर्मेशन है वो रिसीवर तक पहुंच जाएगा directly, without any distortion, without any noise, without any disturbance, क्या पहुंच जाएगा? नहीं। जब आपका इंफॉर्मेशन सोर्स से निकलेगा तो बीच में बीच में आपका क्या आएगा, बहुत सारा डिस्टर्बेंस आएगा। अगर मान लीजिए वायर भी चैनल है, यानी आप लगातार से भी भेज रहे हैं, तब भी तार के अंदर का क्या होगा, लॉस, लॉसेज आएगा उसके अंदर, जो क्या करेगा आपके मेन सिग्नल को डिस्टर्ब करेगा, और जो आपका सिग्नल रिसीव होगा वो क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा। और अगर बहुत लंबा तार है तो सिंपली जब भी आप ट्रांसमिट करेंगे तो बिना एम्पलीफिकेशन को कोई भी सिग्नल आपको एक एंड से होकर दूसरे एंड तक नहीं पहुंच सकता, क्योंकि सिग्नल क्या होगा, उसका कुछ रेंज होगा, कुछ फ्रीक्वेंसी से मैं जो सिग्नल को हम लोग ट्रांसमिट करेंगे तो उसका कुछ एम्पलीट्यूड होगा, और वो धीरे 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 जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वो घटता जाएगा, घटता जाएगा, घटता जाएगा। और एंड में क्या है, मान लीजिए रिसीवर यहाँ है तो रिसीवर पे पहुंचने से पहले ही क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो रिसीवर तक कुछ पहुंचेगा ही नहीं। तो इस तरह से हम लोगों को ये पता चला कि कुछ रिक्वायरमेंट्स है, यानी अगर हम ट्रांसमीटर से रिसीवर की तरफ कोई भी इंफॉर्मेशन भेजना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स है जो होना ज़रूरी है, तभी एक सक्सेसफुल कम्युनिकेशन सिस्टम को हम लोग स्टैब्लिश कर पाएंगे। तो वो बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, तो सबसे पहला रिक्वायरमेंट ये है कि जो हम लोग इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस कर रहे हैं, जैसे मैं बोल रहा हूँ तो मैं एक इन्फॉर्मेशन यानी voice, voice is my information, यानी जो मेरा आवाज़ निकल रहा है वो इन्फॉर्मेशन है, और सोर्स कौन है, मैं खुद सोर्स हूँ, I am the source of that information, यानी मेरे द्वारा वॉइस निकल रहा है तो वो वॉइस हम पहुंचाना चाहते हैं अपने फ्रेंड तक। अब बीच में क्या होगा, तो सबसे पहला काम ये वॉइस जो है वो क्या है, नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी है। नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी का मतलब क्या हो गया कि ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल नहीं है, ये फिजिकल क्वांटिटी में आता है, नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी। तो हमको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमको कोई भी चैनल इस्तेमाल करें, चाहे हम वायर्ड चैनल इस्तेमाल करें चाहे हम वायरलेस इस्तेमाल करें, तो वो डायरेक्ट हम वॉइस को नहीं भेज सकते हैं, बल्कि पहले उसको हमको कन्वर्ट करना होगा in terms of electrical signal, ठीक है, ये तभी हम उसको वायर के थ्रू, क्योंकि तार के अंदर क्या चलेगा, क्या आपका आवाज़ तार से होते हुए चला जाएगा डायरेक्ट? नहीं ना, उसके अंदर क्या होगा, करंट यानी इलेक्ट्रिकल सिग्नल होगा।
यानी मेरे वॉइस को पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल के फॉर्म में, और तब जाके वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल वायर से होते हुए रिसीवर तक पहुंचेगा या फिर वायरलेस मीडियम से होते हुए रिसीवर तक पहुंचेगा। तो जो डिवाइस हम लोग यूज़ करते हैं किसी भी इंफॉर्मेशन को, यानी फिजिकल क्वांटिटी जैसे वॉइस हो गया, टेम्परेचर हो गया, प्रेशर हो गया, कोई भी आपका फिजिकल क्वांटिटी है जो एज ए इंफॉर्मेशन है, उसको जो हम लोग रिसीवर तक भेजना चाहते हैं, तो पहले उस फिजिकल क्वांटिटी को इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ऐसा डिवाइस जो किसी भी फिजिकल सिग्नल को, किसी भी क्या है मतलब नॉन इलेक्ट्रिकल सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर दे, वैसा डिवाइस कहलाता है ट्रांसड्यूसर। ठीक है, कोई पूछे व्हाट इज ट्रांसड्यूसर, तो आप बता सकते हैं transducer is a device which is used to convert one signal which is non electrical convert into the electrical signal. तो ये क्या करेगा ट्रांसड्यूसर, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। फिजिकल क्वांटिटी आपका हो सकता है वॉइस हो सकता है, हो सकता है आपका इंफॉर्मेशन कुछ और भी हो सकता है, जैसे लाइट हो गया, प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, कुछ भी आप भेजना चाहते हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन आप ट्रांस रिसीवर तक भेजना चाहते हैं अगर, तो वो फिजिकल क्वांटिटी को इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में कौन कन्वर्ट करेगा, वो होगा ट्रांसड्यूसर। ट्रांसड्यूसर इनपुट में भी साइड में भी होता है और आउटपुट साइड में भी होता है। देखिए इनपुट साइड में भी है, आउटपुट साइड में भी है। तो इनपुट साइड में क्या करेगा ये, जैसे हम लोग बात कर रहे हैं, अभी हम आपसे बात कर रहे हैं तो माइक्रोफोन इस्तेमाल करके बात कर रहे हैं, ओके। तो माइक्रोफोन में क्या हो रहा है, हम जो भी बोल रहे हैं, जो मेरा आवाज़ निकल रहा है वो माइक्रोफोन में जा रहा है, और माइक्रोफोन क्या कर रहा है, उस वॉइस को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके तार के थ्रू होते हुए कंप्यूटर को पहुंचा रहा है। यही ना हो रहा है, सिंपली माइक्रोफोन इस्तेमाल करके बात कर रहे हैं आपसे, तो वो क्या हो रहा है, सिंपली पहले हम लोग जो बोल रहे हैं वो मेरा वॉइस है, वो नो फिजिकल क्वांटिटी क्या है, नॉन इलेक्ट्रिकल है। अब उसको क्या कर रहा है माइक्रोफोन, कन्वर्ट कर दे रहा है किसमें, इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में, और उसके बाद वायर से होते हुए वो ट्रांसमिट हो रहा है। तो वहां पे इनपुट ट्रांसड्यूसर क्या हो जाएगा, microphone is the input transducer. तो प्रैक्टिकल लाइफ में जो आपके पास माइक्रोफोन है वो किसकी तरह बिहेव करता है, as a input transducer, okay. तो आप बोल दिया, जैसे आपके सामने रहता है ना कि हेडफोन लगाया हुआ है, तो हेडफोन में क्या होता है, आप जब बोलते हैं तो उसमें दो चीज़ लगा रहता है, एक होता है माइक्रोफोन जिससे आप बोलते हैं, जिसको माइक कहते हैं, और दूसरा होता है हेडफोन जो आपके कान में लगा हुआ है, ठीक है। तो माइक्रोफोन से क्या होता है, माइक से क्या होता है, आवाज़ कन्वर्ट होता है, यानी आप जो बोल रहे हैं उसको इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में कन्वर्ट करता है माइक्रोफोन। और जो सुन रहे हैं वो उसमें क्या होता है, वो रिसीवर साइड हो गया, यानी आपका दोस्त जो बोला आप तक पहुंचा, तो वो भी क्या रिसीवर, जब आपका दोस्त कुछ बोलेगा तो वो भी तो इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में आप तक पहुंचेगा, तो उसको भी कन्वर्ट करेगा तब ना आपका कान क्या सुनेगा, इलेक्ट्रिकल को, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को क्या कान सुन सकता है, नहीं सुन सकता है। तो वहां पे भी क्या, जो रिसीवर पे आएगा जो सिग्नल, वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल होगा, उसको वापस हमको वॉइस सिग्नल में कन्वर्ट करना होगा ना, तभी ना हमारा कान सुन पाएगा। तो रिसीवर में जो सिग्नल रिसीव हुआ है इलेक्ट्रिकल सिग्नल, उसको वापस वॉइस सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए एक ट्रांसड्यूसर लगा होता है रिसीवर साइड में, जिसका नाम होता है आउटपुट ट्रांसड्यूसर। इसका काम क्या होता है, जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल रिसीव हुआ है उसको वापस वॉइस सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है।
तो दो दो ट्रांसड्यूसर लगा होता है किसी भी कम्युनिकेशन सिस्टम में, एक इनपुट साइड में, एक दूसरा आउटपुट साइड में। तो इनपुट साइड में जो लगा होता है उसको कहते हैं इनपुट ट्रांसड्यूसर, और आउटपुट साइड में लगा होता है उसका नाम है आउटपुट ट्रांसड्यूसर। इनपुट ट्रांसड्यूसर का काम है कि फिजिकल क्वांटिटी जो भी इंफॉर्मेशन मेरे पास है उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करना, और आउटपुट ट्रांसड्यूसर का काम क्या है, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल यहाँ पर रिसीव होगा उसको वॉइस में कन्वर्ट करेगा, यानी फिजिकल क्वांटिटी में कन्वर्ट करेगा। क्लियर? I hope यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं। तो देखिए, जब हमारा इलेक्ट्रिकल सिग्नल हमको रिसीव हो गया, ठीक है, यानी जो इन्फॉर्मेशन हम भेजना चाहते थे वो कन्वर्ट हो गया इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट हो गया। अब क्या है, हम उसको भेजते हैं ट्रांसमीटर सेक्शन में। तो ट्रांसमीटर सेक्शन में क्या होता है, तो सिंपली ट्रांसमीटर सेक्शन को इस तरह से समझें कि अगर मैं कहूँ आपको कि पटना से निकल के हाजीपुर जाना है, ठीक है, सपोज कहूँ पटना से हाजीपुर आपको जाना है, तो पटना से हाजीपुर आपको पैदल भेजा जाए, सपोज कहा जाए कि जाइए पैदल जाना है आपको, तो आपका स्पीड क्या होगा, धीरे धीरे होगा, चलेंगे अपने जितना मैक्सिमम स्पीड होगा जो आदमी की चलने का वो चल सकते हैं, ठीक है। और चलते चलते क्या होगा, रास्ते में बहुत सारा डिस्टर्बेंस आएगा, पैदल चलेंगे तो आपका पैर दर्द करेगा, आप पैदल चलेंगे तो आपको एनर्जी लॉस होगा, बहुत कुछ होगा, ठीक है, आपको बहुत सारा ऑब्स्ट्रक्शन आएगा, उसको ट्रैवल करते करते आपका टाइम टेकन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, हो जाएगा ना। लेकिन अभी यही बात कहूँ कि आप ही को जाना है लेकिन घोड़ा पे बैठ के जाइए, ठीक है, या फिर दे दूँ आपको कि जाइए आप कार से जाइए, सबसे अच्छा, ठीक है, कार पे बैठिए और चले जाइए। तो आप कार पे बैठेंगे और तुरंत एक्सीलेटर दबाएँगे और तुरंत पहुँच जाएँगे हाजीपुर, पहुँच जाएँगे ना। तो ये कार क्या काम किया, जाना तो आपको था, you are the main signal, मतलब आप क्या है एक सिग्नल की तरह है, समझिए अपने आप को आप ट्रीट कीजिए कि मैं एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल की तरह हूं, ठीक है। कार क्या है मेरा, कार मेरे को एक मीडियम मिला जिसपे मैं बैठ गया और बैठने के बाद डायरेक्ट हाजीपुर तुरंत पहुंच गया, पहुंच गया ना, ठीक है। तो ट्रांसमीटर के अंदर क्या होता है, जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल आता है इसके पास इनपुट में, उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को अगर डायरेक्ट रिसीवर की तरफ भेजा जाए बिना किसी ट्रांसपोर्टेशन मीडियम के, बिना किसी ट्रांसपोर्टेशन मीडियम के, यानी कार जो है उसको ना दिया जाए बल्कि डायरेक्ट भेजा जाए, बिना किसी ट्रांसपोर्टेशन मीडियम के डायरेक्ट इस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को अगर भेजा जाए रिसीवर के, रिसीवर के पास, तो क्या होगा, ये पहुंचते पहुंचते बीच रास्ते में ही खत्म हो जाएगा। आपको अगर पैदल चल के बोला जाए कि जाइए पैदल चल के चल जाइए, पटना से चले जाइए दिल्ली पैदल चलते हुए, क्या पॉसिबल है कि आप दिल्ली तक पहुंच पाएंगे पैदल? पहले का ज़माना कुछ और हुआ करता था, आप बोलिए सर पहुंचते थे जीतन राम, सॉरी क्या बोलते हैं माउंटेन मैन मांझी जी, वो पहुंच गया था, ठीक है। तो वहां पे क्या, वो उनका बात अलग है, वो एक्सेप्शन, that's exception, ठीक है। अभी आपका क्या है, आप नहीं पहुंच पाएंगे क्योंकि आप पहुंचने, आपको पहुंचने के लिए जो एनर्जी चाहिए आपके पास उतना एनर्जी होगा ही नहीं, और आपको पहुंच भी, मतलब पहुंचने या किसी तरह से कोशिश भी करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम टेकन लगेगा, बहुत सारा ऑब्स्ट्रक्शन आएगा, बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा, आएगा ना। तो आपको अगर ट्रांसपोर्टेशन दे दिया जाए, कहा जाए कि प्लेन से जाना है, तो plane is the transportation medium जो आपको तुरंत दिल्ली पहुंचा देगा, पहुंचा देगा ना। तो ठीक उसी तरह से जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल जिसको रिसीवर सेक्शन में भेजना है, ट्रांसमीटर क्या करेगा, पहले उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को एक ट्रांसपोर्टेशन मीडियम प्रोवाइड करेगा। ट्रांसपोर्टेशन मीडियम क्या होता है, यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन मीडियम होता है कैरियर वेव, कैरियर सिग्नल जिसको कहते हैं, ठीक है। यानी carrier signal is just like transportation medium. ये क्या करता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को अपने ऊपर बैठा लेता है। यानी सिंपल अगर बात करें देखिए, जैसे आपका एक सिग्नल है सपोज, ठीक है, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल इस फॉर्म में है, ओके। जब ये ट्रांसमीटर के पास आया तो ट्रांसमीटर ने यहाँ पे ट्रांसमीटर से जो ये सिग्नल कैरियर सिग्नल जनरेट हुआ, वो कैरियर सिग्नल कुछ इस तरह का था, ठीक है, बड़ा सा, ओके। अब ये दोनों आपस में मिक्स हो गया, मिक्स हो गया तो ये क्या है, ओरिजिनल सिग्नल जो है वो कैरियर सिग्नल के ऊपर ओवरलोड हो गया, इसके ऊपर आके बैठ गया, ओके। जब इसके ऊपर लोड हो गया तो अब क्या हो जाएगा, इसका एम्पलीट्यूड भी बढ़ जाएगा, इसका पावर भी बढ़ जाएगा, इसका क्या है, ये क्या हो जाएगा, लॉन्ग डिस्टेंस आप ट्रेवल कर सकता है, क्योंकि इसके पास जो फ्रीक्वेंसी वाला सिग्नल जो आया, कैरियर सिग्नल आया, इसका फ्रीक्वेंसी काफ़ी हाई होता है और ये डिस्टॉर्शन कम से कम इसको फेस मिलता है, यानी इसमें कम से कम लॉस होता है। जो भी सिग्नल आप यहाँ पे इसके ऊपर लोड करेंगे वो आसानी से रिसीवर तक पहुँच जाएगा, और जब रिसीवर तक पहुँचेगा तो ये क्या होगा, यहाँ से जब से जैसे ही ये ट्रांसमीटर से होकर रिसीवर तक पहुँचेगा, ये कैरियर सिग्नल यहाँ पे आने के बाद हट जाएगा और ओरिजिनल आपका जो मैसेज सिग्नल है वो यहाँ पे मिल जाएगा। जब ये ओरिजिनल मैसेज सिग्नल मिल जाएगा तो फिर ट्रांसड्यूसर क्या करेगा, इसको नॉइज में यानी वॉइस में जो आपका ओरिजिनल वॉइस है उसमें कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, ये नॉन इलेक्ट्रिकल है, तो इलेक्ट्रिकल का नॉन इलेक्ट्रिकल में करने के बाद ये आपको हेडफोन में चला जाएगा जो आपको सुनाई देगा क्लियर, ठीक है। तो अब बात हुआ कि ट्रांसमीटर सेक्शन में होगा क्या, तो ट्रांसमीटर सेक्शन में एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं मॉड्यूलेशन। ट्रांसमीटर सेक्शन में क्या होता है, एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं मॉड्यूलेशन। ये मॉड्यूलेशन प्रोसेस क्या करता है कि जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल यहाँ पे ट्रांसड्यूसर से रिसीव होता है, इनपुट ट्रांसड्यूसर से रिसीव होता है, वो उसको क्या करता है, एक carrier, high frequency carrier signal के साथ मर्ज कर देता है, एक हाई फ्रीक्वेंसी कैरियर सिग्नल के ऊपर लोड कर देता है। कौन? ट्रांसमीटर। ट्रांसमीटर का काम क्या है, जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल यहाँ पे आया उसको हाई फ्रीक्वेंसी कैरियर सिग्नल के ऊपर लोड कर दीजिए और लोड करने के बाद उसको चैनल में ट्रांसमिट कीजिए। चैनल क्या हो गया, तो चैनल इज अ मीडियम। मालूम है आपको चैनल क्या होता है? चैनल का मतलब हो गया, चैनल मैंने बताया दो तरह का होता है, एक को तो कहते हैं वायर्ड चैनल और दूसरे को कहते हैं वायरलेस। वायर्ड का मतलब हो सकता है जो भी आपका तार वाला लगा हुआ मीडियम है, जैसे कि आपका ट्विस्टेड पेयर केबल हो गया, कोएक्सियल केबल हो गया, ऑप्टिकल फाइबर केबल हो गया, तो ये सारा क्या है आपका वायर्ड चैनल हो गया। और एयर की बात करें तो क्या हो जाएगा, वो वायरलेस चैनल हो जाएगा। तो यानी यहाँ से जो प्रोसेस हो गया, जिसका प्रोसेस का नाम हो गया मॉड्यूलेशन, इस प्रोसेस, प्रोसेस का नाम क्या हुआ, मॉड्यूलेशन। इस प्रोसेस के थ्रू ये जो सिग्नल है किस पे लोड हो गया, कैरियर वेव पे लोड हो गया। अब लोड होने के बाद ये समझिए ये घोड़ा पे चढ़ गया, अब आसानी से तेजी तेजी भाग के कहाँ जाएगा, अब चैनल में जब इसको भेजा जाएगा तो कोई इसका कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। दम बिंदास क्या है, जब आपको दे दिया जाए कि जाना है यहाँ से पटना है दिल्ली और दे दिया जाएगा प्लेन, तो प्लेन पे एक बार बैठ गए तो क्या दो घंटा में दिल्ली है कि नहीं, आसानी से कोई कुछ कर पाएगा बीच में कुछ नहीं। और अगर आपको पैदल जाने के लिए कहा जाए तो रास्ते में इतना ज़्यादा ये आएगा कि आप पहुँच ही नहीं पाएंगे। तो वही बात हुआ कि इसको क्या दे दिया गया, एक हाई फ्रीक्वेंसी का कैरियर सिग्नल दे दिया गया ओरिजिनल सिग्नल को, जो इसको अपने ऊपर लोड कर लिया और लोड करने के बाद इसको रिसीवर तक पहुंचाने का जिम्मेदारी इस कैरियर सिग्नल का हो गया कि हम तुमको सेफली रिसीवर तक पहुंचा देंगे, चाहे चैनल में जो भी आए। तो चैनल में क्या होगा, चैनल में नॉइज होता है, चैनल में नॉइज़ होता है। चैनल का मतलब क्या है? जैसे हवा, हवा में हम आपसे मतलब जब मैं टेलीफोन से बात करता हूँ तो मेरा क्या होता है, वॉइस मेरे मोबाइल से निकल के ट्रांसमीटर के थ्रू होता हुआ कहाँ जाता है, एंटीना, यानी कहाँ जाता है, देखते हैं जो आपका, अम, क्या बोलते हैं, मोबाइल का नेटवर्क के लिए टावर लगा रहता है, मोबाइल टावर लगा रहता है, वहाँ पे ये सिग्नल पहुँचता है वायर के थ्रू। वायर के थ्रू पहुँचता है कि वायरलेस, वायरलेस पहुँचता है, ट्रांसमिट होकर वायरलेस चैनल के थ्रू यहाँ पे पहुँचता है। जब वायरलेस चैनल के थ्रू पहुँच रहा है तो बीच में क्या है, हवा है। हवा में क्या है, दस तरह का नॉइज़ है, आदमी चिल्ला रहा है उसका भी आवाज़ आ रहा है, अगर कोई मशीन चल रहा है तो उसका आवाज़ आ रहा है, गाड़ी चल रहा है उसका आवाज़ आ रहा है। तो सारा चीज़ क्या होता है, आके इस ओरिजिनल सिग्नल के साथ मिक्सअप होने लगता है। ओरिजिनल सिग्नल के साथ आके क्या होता है, मिक्सअप होने लगता है। तो हम लोग क्या करते हैं, इस मोबाइल टावर के ऊपर एक और डिवाइस लगा देते हैं। एक डिवाइस ये, दो डिवाइस लगा दिया अलग से। मोबाइल टावर के ऊपर देखिए दो ठो डिवाइस लगा रहता है। एक को कहते हैं रिपीटर, एक को कहते हैं रिपीटर और दूसरे को कहते हैं एम्पलीफायर। ठीक है, एक को कहते हैं रिपीटर और दूसरे को कहते हैं एम्पलीफायर। ये दोनों लगा होता है। रिपीटर का काम ये होता है कि जो भी सिग्नल यहाँ पे आया, ठीक है, जो भी सिग्नल इसमें आएगा, यानी original signal plus carrier signal mix होने के बाद यहाँ पे पहुंचेगा, साथ में चैनल से क्या ऐड हो जाएगा, नॉइज ऐड हो जाएगा। तो ये नॉइज और इन ये तीनों नॉइज, कैरियर सिग्नल और ओरिजिनल सिग्नल तीनों मिक्स होने के बाद जब यहाँ पे पहुंचेगा तो रिपीटर का काम ये होता है कि नॉइज को कैंसिल आउट करना, यानी नॉइज को कम से कम करना। तो उसके लिए क्या करेगा रिपीटर, रिपीटर चेक करेगा क्या है, सिग्नल के एम्पलीट्यूड को। सिग्नल के एम्पलीट्यूड को चेक करेगा कि अगर मान लीजिए सिग्नल का एम्पलीट्यूड पहले से फिक्स करके भेजा गया कि इसका पीक वोल्टेज जो है वो थ्री वोल्ट है, ठीक है, तो ये चेक करेगा कि थ्री वोल्ट है कि नहीं, रिसीव जो हुआ वो थ्री वोल्ट है कि नहीं। अगर ये हो गया टू पॉइंट फाइव वोल्ट हो गया घट के, तो रिपीटर क्या करेगा, कंपेयर करेगा, तो कहेगा कि थ्री वोल्ट होना चाहिए, टू पॉइंट फाइव यानी कम हो गया, तो फिर से ये इसको एम्पलीफाई करके थ्री पे कन्वर्ट कर देगा। कितने में कन्वर्ट करेगा, थ्री वोल्ट में फिर से कन्वर्ट कर देगा और उसके बाद आगे फिर ट्रांसमिट करेगा। तो रिपीटर क्या करता है, हर टावर पर जो मोबाइल टावर लगा रहता है उसके ऊपर रिपीटर और एम्पलीफायर जो लगा रहता है उसका काम क्या है, जो भी सिग्नल रिसीव हो रहा है पहले उससे नॉइज़ को कैंसिल आउट करता है, नॉइज़ को कम करता है, मिनिमाइज करता है और उसके बाद उसको एम्पलीफाई करता है, फिर से ओरिजिनल सिग्नल फॉर्म में फिर से कन्वर्ट कर देता है और उसके बाद आगे भेजता है। जब ये चैनल से होते होते रिसीवर के सेक्शन पे पहुंचता है, जब ये सिग्नल जो है कौन कौन, आपका ओरिजिनल सिग्नल और कैरियर सिग्नल, ये दोनों आपस में मिक्स होकर जब कि मतलब वायर, वायर चैनल या वायरलेस चैनल, वायर्ड या वायरलेस चैनल से होते हुए रिसीवर तक पहुंचता है, तो वहां पे क्या होता है, ये रिवर्स प्रोसेस शुरू होता है। जितना प्रोसेस ट्रांसमीटर के अंदर हुआ था, यानी इस सेक्शन में जो जो प्रोसेस हुआ था उसका रिवर्स प्रोसेस यहाँ पे होना स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले रिसीवर क्या करेगा, जो ओरिजिनल सिग्नल और कैरियर वेव मिक्स होकर इसके पास आया है वो क्या करेगा, यहाँ पे मॉड्यूलेशन हुआ था, ट्रांसमीटर में क्या हुआ था, मॉड्यूलेशन हुआ था, तो रिसीवर में इसका रिवर्स प्रोसेस होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, डीमॉड्यूलेशन।
यहाँ पे क्या होगा, डीमॉड्यूलेशन होगा। डीमॉड्यूलेशन में क्या होगा कि ये वाला कैरियर वेव जो है ओरिजिनल सिग्नल के साथ जो मिक्स होके आया था, यानी ये कैरियर वेव क्या कर रहा था, ओरिजिनल सिग्नल को अपने ऊपर लोड करके भेज रहा था आगे, तो ये कैरियर वेव को अलग कर दिया जाएगा ओरिजिनल सिग्नल, क्योंकि हम लोगों को काम किससे है, ओरिजिनल सिग्नल से काम है, तो कैरियर वेव अलग अलग हो जाएगा और ओरिजिनल सिग्नल आपका सिर्फ बचेगा यहाँ पे। ओके, फिर ये कहाँ जाएगा ओरिजिनल सिग्नल, आउटपुट ट्रांसड्यूसर की तरफ जाएगा, क्योंकि ये जो सिग्नल है वो कैसा है, इलेक्ट्रिकल होगा, क्योंकि हम लोग इलेक्ट्रिकल फॉर्म में ही ट्रांसमिट कर सकते हैं सिग्नल को। तो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल वापस किसमें कन्वर्ट होगा, फिजिकल क्वांटिटी यानी वॉइस में कन्वर्ट होगा। तो इसके लिए क्या होगा, आउटपुट ट्रांसड्यूसर क्या करेगा, इस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को वापस वॉइस में कन्वर्ट करेगा, और ये फिर हम लोगों को किसको मिलेगा, रिसीवर सेक्शन को मिल जाएगा। रिसीवर कौन है, आपका दोस्त या मेरा फ्रेंड जो सुन रहा है मुझे, तो उसको मुझे मेरा वॉइस जो मिलेगा वो क्लियर वॉइस यहाँ पे मिल जाएगा। I hope आपको ये ब्लॉक डायग्राम इतने डिटेल में समझाने के बाद बहुत कुछ हद तक क्लियर हो गया होगा। अब मुझे इसका थ्योरी बताने का भी मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं पड़ा, पड़ेगा, क्योंकि मैंने इसको काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है और बहुत ही ईजी वे में मैंने कोशिश किया है आपको एक्सप्लेन करने का, ताकि आपको एकदम देसी भाषा में जो कहते हैं ना समझ में आ जाए, उस तरह से मैंने एक्सप्लेन करने की इसको कोशिश की है। ठीक है, तो चलिए इसी का हम लोग डिफिनेशन बारी बारी से देख लेते हैं हर एक ब्लॉक का, ये क्या क्या जो जो मैंने बताया वही सारा चीज़ आपके डिफिनेशन में मैंने मेंशन कर रखा है। देखिए यहाँ पे वही सारा डिफिनेशन मैंने लिख रखा है। सबसे पहला क्या है, इन्फॉर्मेशन सोर्स। तो इन्फॉर्मेशन सोर्स कौन होगा, यानी कि आपका इन्फॉर्मेशन कौन जनरेट करेगा। तो मैंने कहा जैसे मैं अपने दोस्त से बात करना चाहता हूँ तो वहाँ पे मैं सोर्स, इन्फॉर्मेशन का सोर्स कौन हो जाएगा, मैं खुद हो जाऊंगा, क्योंकि मैं वॉइस को क्या करूंगा, जनरेट करूंगा। ठीक है, मैं वॉइस को जनरेट करूंगा और वो वॉइस क्या होगा, आगे जाएगा। तो वॉइस is the information, और सोर्स कौन हो गया, मैं खुद जो जनरेट कर रहा हूँ। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो एक बात मैं पढ़ के दिखा दे रहा हूँ, लेकिन पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, आप जब पढ़िएगा तो खुद आपको ये समझ में आ जाएगा। The information generated by the source may be in the form of sound, human speech, ठीक है, पिक्चर, कोई पिक्चर भेजना चाहते हैं, वर्ड, कोई टाइप करके भेजना चाहते हैं। For example if you are talking with your friend, आप अपने दोस्त के साथ अगर फोन पे बात कर रहे हैं तो you are considered as the information source. तो आप अपने दोस्त के साथ जब बात कर रहे हैं तो कौन कहलाएगा, इन्फॉर्मेशन सोर्स कौन कहलाएगा, हम ही कहलाएंगे। मैं इन्फॉर्मेशन को जनरेट कर रहा हूँ, जो इन्फॉर्मेशन आगे भेजना है। Who generates information from the in the form of sound, मतलब मैं बात, अपनी बात को अपने दोस्त तक भेजना चाहता हूँ तो मैं उस वॉइस को जनरेट कर रहा हूँ, तो I am the information source. Okay, transducer क्या करेगा, सिंपली जो हम लोग बोल रहे हैं, जो वॉइस आएगा उसको इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी में कन्वर्ट करेगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। तो इसी चीज़ को यहाँ लिखा हुआ। ट्रांसमीटर में क्या होगा, ट्रांसमीटर में एक प्रोसेस होगा जिसमें क्या होगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कैरियर वेव के साथ मिक्स करके आगे भेजा जाएगा और उस प्रोसेस का नाम है मॉड्यूलेशन। जिस प्रोसेस में क्या होगा, आपका ओरिजिनल सिग्नल किसके साथ मिक्सअप होगा, कैरियर वेव के ऊपर लोड कर दिया जाएगा और आगे चैनल में भेज दिया जाएगा। एंटीना क्या करता है, तो एंटीना क्या करता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कन्वर्ट करता है। क्योंकि ट्रांसमीटर के बाद क्या हो जाता है, अगर मान लो आपको वायर्ड चैनल से ना भेज के वायरलेस चैनल से भेजना है, जैसे हम लोग अभी देखा, ये देखिए सिंपली इसमें क्या है, ट्रांसमीटर के बाद एंटीना लगा होता है।
एंटीना क्या करता है सिंपली, यहाँ पे ये एंटीना का काम है, ये इस एंटीना का क्या काम है, इस एंटीना का काम है कि अगर आपको चैनल वायरलेस है यानी हवा है तो यहाँ पे कुछ है नहीं, तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो आ रहा है मॉड्यूलेशन के बाद उसको क्या करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कन्वर्ट करेगा, वेव में, जो कि हवा से हवा में ट्रेवल कर सकें। और अगर यहाँ पे वायर्ड चैनल है मतलब तार लगा हुआ है, तो इसको कन्वर्ट एंटीना की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। एंटीना की जरूरत कब पड़ेगी, जब इलेक्ट्रिकल सिग्नल को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव यानी वायरलेस कम्युनिकेशन जब होगा तब हम लोगों को एंटीना की जरूरत पड़ेगी। सेम रिसीवर में भी क्या होगा, रिसीव करने के लिए फिर से एंटीना की जरूरत पड़ेगी। रिसीवर में भी क्या है, रिसीव करने के लिए फिर से एंटीना का जरूरत पड़ेगा। और अगर आपका वायर चैनल है तो ये दोनों एंटीना की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट वायर से होते हुए ये क्या करेगा, चैनल कौन सा हो जाएगा, चैनल हो जाएगा वायर चैनल, यहाँ से ट्रांसमीटर से जो भी सिग्नल निकलेगा वो वायर से होते हुए रिसीवर पहुंच जाएगा। लेकिन वायरलेस होगा तो एंटीना की जरूरत पड़ेगा। पहले इस इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी को इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में यहाँ पे कन्वर्ट किया जाएगा, फिर उसको हवा के थ्रू भेज के रिसीवर तक ये पहुंचेगा, रिसीवर एंटीना इसको रिसीव करेगा, इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को रिसीव करेगा, रिसीव करने के बाद फिर वापस ये क्या करेगा, इसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने के बाद फिर से क्या होगा, डीमॉड्यूलेशन होगा, डीमॉड्यूलेशन के बाद क्या होगा, ट्रांसड्यूसर फिर कन्वर्ट करेगा, सेम प्रोसेस। ओके, तो ये याद रखिएगा, जब एंटीना की बात करेंगे तो एंटीना कहाँ यूज होता है, जब हम लोगों को वायरलेस कम्युनिकेशन करना होता है तो वहां पे एंटीना क्या रोल प्ले करता है, ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कन्वर्ट करने का क्या करता है, रोल प्ले करता है। ओके, तो यही चीज़ यहाँ मेंशन है कि एंटीना क्या करता है। सिंपली हम बात करें कम्युनिकेशन चैनल, तो चैनल दो तरह का होता है, एक को कहते हैं ट्रांसमीटर, एक को सॉरी एक को कहते हैं क्या वायर्ड चैनल, दूसरे को कहते हैं वायरलेस। वायर्ड चैनल का मैंने एग्जांपल बता दिया, वायरलेस का भी आपको बता दिया। नॉइज, नॉइज कहाँ से आता है, तो नॉइज क्या है, एक अनवांटेड सिग्नल है जो इन्वायरमेंट से आता है। जब हम लोग वायरलेस कम्युनिकेशन करें या वायर्ड कम्युनिकेशन, किसी भी तरह का कम्युनिकेशन करेंगे तो जो चैनल है उसमें जो सिग्नल का लॉस होता है वो होता है due to the noise. Okay, जो एक अनवांटेड सिग्नल है जो ओरिजिनल सिग्नल के साथ मिक्स करके ओरिजिनल सिग्नल को डिस्टर्ब कर देता है, उसके एम्पलीट्यूड को घटा देता है, उसके फ्रीक्वेंसी को घटा बढ़ा देता है, और उसमें क्या हो जाता है, अनवांटेड डिस्टर्बेंस पैदा कर देता है। तो नॉइज क्या है, कहाँ से आता है, चैनल से आता है। एम्पलीफायर क्या करता है, सिंपली बताया था आपको, एम्पलीफायर और रिपीटर। तो रिपीटर क्या करता है, नॉइज को कैंसिल आउट करता है, और एम्पलीफायर क्या करता है, जो ओरिजिनल सिग्नल है उसके एम्पलीट्यूड को फिर से एम्पलीफाई करके ओरिजिनल पोजीशन पे पहुंचा देता है। मॉड्यूलेटर के बारे में अभी बताया, मॉड्यूलेटर कहाँ इस्तेमाल हुआ था, ट्रांसमीटर में, जो क्या काम कर रहा था, ओरिजिनल सिग्नल को कैरियर वेव के ऊपर लोड कर रहा था और उसके बाद ट्रांसमिट कर रहा था। तो इस प्रोसेस का नाम क्या था, मॉड्यूलेशन। और जो सेक्शन यानी जो ब्लॉक इस काम को कर रहा था उसका नाम था मॉड्यूलेटर। रिसीवर में क्या होता है, जस्ट अपोजिट होता है, यानी ट्रांसमीटर में जो भी प्रोसेस होता है उसका अपोजिट प्रोसेस रिसीवर में होता है। जैसे कि पहले क्या होगा, सबसे पहले आपका जो सिग्नल रिसीव होगा, अगर वो एंटीना के थ्रू है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होगा, फिर उसके बाद वो कन्वर्ट किस में किया जाएगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट किया जाएगा। उसके बाद क्या होगा, वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल के साथ क्या होगा, original signal plus carrier wave होगा, तो कैरियर वेव को क्या होगा, रिसीवर में हटा दिया जाएगा। फिर ओरिजिनल सिग्नल को आगे भेजा जाएगा ट्रांसड्यूसर के पास, ट्रांसड्यूसर क्या करेगा, उसको फिर से नॉन इलेक्ट्रिकल सिग्नल यानी वॉइस में कन्वर्ट करेगा, और फाइनली क्या हो जाएगा, हमारा सिग्नल डेस्टिनेशन तक पहुंच जाएगा।
ओके, तो ये सारा प्रोसेस इस ब्लॉक डायग्राम में मैंने आपको समझाया, अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया। I hope आज का ये लेक्चर काफ़ी यूजफुल होगा आपके लिए। अगर आपने इसको समझ लिया है तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। कम्युनिकेशन सिस्टम जब आपको आगे पढ़ाया जाएगा तो आपको ये बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि ये सारा चीज़ वहाँ पे फिर से रिपीट होने वाला है और आपको डिटेल में इतना इतना ज़्यादा डिटेल में शायद ही कहीं पढ़ने को मिलेगा और समझने को मिलेगा, जितने सिंपल लैंग्वेज में मैंने समझाने की कोशिश की है। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this. We will meet in the.